अपने संसदी शेत्र पहुचे केंद्र इसपात राज्यमंत्री फगण सिंग कुलस्ते ने प्रदेश के कई मामलों को लेकर अपना बयान दिया है जिसमें उन्होंने प्रदेश में होने वाले उपचनाव में बीजेपी की जीत का दावा किया कुलस्ते ने कहा कि पाटी को कोरण पूरा करने के लिए जितनी सीटें जरूरी मिलेंगी राजसभा चुनाओ के उम्मीदवार फूल सिंग बरया को लेकर फगन सिंग कुलस्ते ने कहा कि कॉंग्रस दलित विरोधी है क्योंकि राजसभा में बरया की जगा दिग्विजय कारे में नहीं सोचती है कॉंग्रस बरया का फॉर्म भरा कर सिर्फ दलितों की सहानुभूती लेना चाहती है कुलस्ते ने कहा कि उनके दोनों उम्मीदवार चुनाओ जीतेंगे आगे कुलस्ते ने केंद्र की तरफ से कोई भी लॉकडाउन नहीं लगाये चाने की बात कही है कि कुल सिंग बरया को जैसे उनने फाराम भराया और उसको भरा दिया होता तो दिगुजय सिंग को कोई जरूरत नहीं थी खाइदा तो यही कहता है अगर दलितों के बारे में वो सूचते हैं तो उनको यही तरीका अपना ना था वार्पी जंदा पार्टी की सरकार बनने के बाद हमारी जो संख्या है उस संख्या को हम पूरा करेंगे जित्ता कोराम के लिए जो आवस्चक है उसको पूरा करेंगे